Hello everyone, welcome back to your own channel Qushyka Education. My name is Nidhi. कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing well. अच्छे से रिवीजन कर रहे हैं, अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं। तो चलिए आज का जो नेक्स्ट वोकैब सेशन है हमारा उसको स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, choose the one which best expresses the meaning of the given word. तो फर्स्ट में आपको synonyms बताने हैं। फर्स्ट वर्ड है कॉर्पुलेंट। कॉर्पुलेंट मीनिंग क्या होता है? लीन, गॉन्ट, इमेशिएटेड या फिर ओबीज। कॉर्पुलेंट मीनिंग क्या होगा? एग्जैक्ट जो इसका सिनोनियम होगा वो इन चारों में से कौन सा होगा? लीन मतलब आपको पता है क्या होता है। लीन या तो एक तरफ झुक जाना, ठीक है ना, तिरछा होना, या फिर क्या बोलते हैं हम, जो पतला होता है, ठीक है, चर्बी रहित तो जो होता है उसको भी हम क्या बोलते हैं, लीन बोलते हैं, ठीक है। आप यहाँ पे पतला लिख सकते हो, ठीक है, या फिर झुका हुआ लिख सकते हो, ठीक है, तिरछा जिसको बोलते हैं। नेक्स्ट है गोंट क्या होता है। देखो गोंट क्या होता है, जैसे भूख होती है, ठीक है ना, रोग आदि के कारण बहुत जब जो दुबले हो जाते हैं उसके कारण वो क्या होता है, गोंट होता है, ठीक है ना। लिख सकते हो रोग आदि के कारण बहुत दुबला, ठीक है, रोग आदि के कारण दुबला। नेक्स्ट है इमेशिएटेड। मीनिंग क्या होता है? इमेशिएटेड मतलब भी क्या होता है, क्षीण होता है या फिर निर्बल होता है, ठीक है, निर्बल, दुर्बल, कमजोर, आप कुछ भी बोल सकते हो, ठीक है। उसके बाद है ओबीज। ओबीज क्या होता है? फैट होता है, ठीक है, बहुत मोटा जो होता है in a way that is not healthy, ठीक है ना, कि हेल्दी नहीं होता बंदा, इस तरीके से मोटापा हो जाता है, बीमारी होती है, होती है जो ओबेसिटी, उससे रिलेटेड है ये वर्ड। तो कॉर्पुलेंट का मीनिंग क्या होगा, सिनोनिम क्या होगा? कॉर्पुलेंट मीनिंग होता है फैट, तो इसका एग्जैक्ट मीनिंग क्या होगा, डी ओबीज, ठीक है ना, डी ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा, answer is D. Clear. Next है second part, embezzle. Embezzle means क्या होता है? मिस अप्रोप्रिएट या फिर बैलेंस, रेम्यूनरेट या फिर क्लियर। बताइए बैलेंस और क्लियर आपका मीनिंग आपको पता है, बैलेंस करना क्या होता है और क्लियर करना क्या होता है। उसके बाद आपको बताना है मिस अप्रोप्रिएट और रेम्यूनरेट का मीनिंग क्या होता है। उसके बाद एम्बेजल इन दोनों में से किसका होगा, बताइए। इन दोनों में से नहीं, किसी का भी हो सकता है वैसे तो। एम्बेजल मतलब क्या होता है? गबन करना, ठीक है। क्या गबन करना एक्चुअल में होता क्या है इसका मीनिंग देखो, to steal that you are responsible और that belongs to your employer, ठीक है, मतलब ऐसी चीज़ को चुराना जो जिसके लिए, जिसका आपको दिया था जिस चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसी चीज़ को आप क्या कर रहे हो, चुरा रहे हो, ठीक है। या फिर मतलब जो आपके किसी एम्प्लॉयर का था उस चीज़ को आप किसी और की चीज़ को आप चुरा रहे हो, तो वो क्या होता है, एम्बेजल होता है, ठीक है ना। तो फर्स्ट आपका है मिस अप्रोप्रिएट क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है, दुष्प्रयोग करना, ठीक है। और रिम्यूनरेट मतलब क्या होता है, पुरस्कार देना, ठीक है, पुरस्कार देना, पुरस्कार देना। क्लियर आपको पता है क्या होता है, स्पष्ट जो होता है क्लियर, स्पष्ट होता है। बैलेंस आपको पता है संतुलन। तो कौन सा मीनिंग उसका जो सिनोनिम है, जो सिमिलर है, कौन सा मीनिंग होगा एम्बेजल के, जो फर्स्ट वर्ड है हमारा मिस अप्रोप्रिएट, ठीक है, दुष्प्रयोग करना, गलत तरीके से प्रयोग करना किसी चीज को। तो आंसर क्या हो जाएगा, ए। क्लियर।
नेक्स्ट है थर्ड इज लेमेंट। लेमेंट क्या होता है? कंप्लेन, कमेंट, कंडोन या फिर कंसोल। कंसोल आपको पता है क्या होता है, किसी को कंसोल करना, सांत्वना देना, दिलासा देना, ठीक है, सांत्वना या फिर दिलासा, ठीक है, दिलासा देना। उसके बाद कमेंट करना आपको पता है क्या होता है, कंप्लेन क्या होता है, शिकायत। कंडोन मीन्स क्या होता है, माफ करना, ठीक है, माफ करना। तो लेमेंट मीन बताइए जो इसका एग्जैक्ट सिनोनिम होगा। लेमेंट क्या होता है? शोक, ठीक है ना, शोक, जो शोक मनाना वो वाला शोक, ठीक है, हॉबी नहीं, शोक मनाना, ग्रीफ जिसको हम बोलते हैं, आप लिख सकते हो ग्रीफ, ठीक है ना, विलाप आप बोल सकते हो, ठीक है ना, दुख मना रहे हो किसी चीज़ का, शोक मना रहे हो, ठीक है। तो इसका जो एग्जैक्ट सिनोनिम होगा वो क्या होगा, जो ए ऑप्शन है हमारा कंप्लेन, ठीक है ना, किसी चीज़ का शोक मनाना, ग्रीफ, विलाप करना। तो यहाँ पे इसका जो मीनिंग है वो यही सूटेबल होगा, क्योंकि देखो कंसोल करना, सांत्वना देना तो होगा नहीं। शोक क्या होता है, किसी चीज़ का आप दुख मना रहे हो, उस चीज़ का कंप्लेन कर रहे हो, कोई ऐसी चीज़ हो जाती है, फॉर एग्जाम्पल की डेथ हो जाती है, तो हम उस चीज़ को लेकर रोते हैं, वही एक तरीके से क्या हो गया, कंप्लेन करना हो गया। इसीलिए चारों ऑप्शन में से जो बेस्ट इसको सूट करता है वो क्या होगा, कंप्लेन ही होगा, ठीक है। तो answer is A, clear, answer हमारा ए होगा, ठीक है। नेक्स्ट है फोर्थ इज इनेब्रिएट। इनेब्रिएट क्या होता है? ड्रीमी, स्टूपिफाइड, अनस्टेडी या फिर ड्रंकन। ड्रीमी आपको पता है क्या होता है, ठीक है, ड्रीम मतलब क्या होता है, सपने देखना, ठीक है। स्टूपिफाइड मीन्स क्या होता है, स्टूपिड से रिलेटेड नहीं है, स्टूपिफाइड मतलब क्या होता है, स्तब्ध बोल सकते हो या फिर सुन्न बोल सकते हो आप, ठीक है ना। अनस्टेडी आपको पता है, स्टेडी क्या होता है, जो स्थिर होता है, ठीक है। अनस्टेडी क्या होता है, नॉट बैलेंस, जो स्थिर नहीं होता। ड्रंकन क्या होता है, जो ड्रिंक करता है, शराब के नशे में चूर, ठीक है। तो बताइए इनेब्रिएट मीन्स क्या होगा, इनेब्रिएट मीन्स क्या होता है, पहले इसका सिनोनिम तभी हम कर पाएंगे। इनेब्रिएट मीन्स क्या होता है, मदहोश, ठीक है, मदहोश आप बोल सकते हो, शराबी आप बोल सकते हो, ठीक है ना। तो कौन सा ऑप्शन इसका एग्जैक्ट सिनोनिम होगा, डी ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा, ठीक है ना, answer is D. Clear. Next is question is question five, सेलेसिटी क्या होता है? सेलेसिटी क्या होता है? ब्लिस, डिप्रेशन, इनडिसेंसी या फिर रिसेशन। इनडिसेंसी किससे बना है? जो डिसेंट वर्ड है, ठीक है, उसी से बना है। अब रिसेशन आपको पता है, रिसेशन क्या होता है, मंदी आ जाती है, ठीक है, या फिर हम फेर लेना या फिर वापसी के लिए भी यूज करते हैं। डिप्रेशन आप लोगों को पता है क्या होता है, ब्लिस भी आपको पता है, जो परमानंद परम सुख होता है, आनंद होता है, ठीक है। तो चारों की एग्जैक्ट मीनिंग आपको पता है, सिर्फ आपको किसका मीनिंग पता होना चाहिए, सेलेसिटी। सेलेसिटी क्या होता है? सेलेसिटी होता है अश्लीलता, ठीक है ना। सेलेसिटी क्या होता है? अश्लीलता, ठीक है।
अश्लीलता, the trait of behaving in an obscene manner. तो इसमें से चारों में से ब्लिस, डिप्रेशन, इन इनडिसेंसी या फिर रिसेशन, कौन सा सूट करेगा इसको? जो सी ऑप्शन है इनडिसेंसी, डिसेंट ना हो, ठीक है ना, वो क्या होगा? इनडिसेंट जो होगा, ठीक है। तो जो सी ऑप्शन है वो हमारा करेक्ट होगा। क्लियर? तो ये हमारे हो गए synonyms. अब हम चलते हैं हमारे antonyms की तरफ। Choose the word opposite in the meaning, जो इनका उल्टा है, ठीक है। तो बताइए फर्स्ट वर्ड है आपका फ्लेगिटियस। फ्लेगिटियस क्या होता है? इनोसेंट, वैपिड, इग्नोरेंट, फ्रिवोलस। इसका अपोजिट बताना इन चारों में से। तो पहले क्या पता होना चाहिए आपको, फ्लेगेटियस मीन क्या होता है? घोर अपराधी, ठीक है ना, क्या होता है? घोर अपराधी, ठीक है, या फिर आप दुष्टतापूर्ण भी लिख सकते हो। तो बताइए चारों में से क्या इसका एग्जैक्ट मीनिंग होगा। इनोसेंट क्या होता है आपको पता है, मासूम होता है। इनोसेंट तो सबको पता है मासूम होता है। वैपिड वर्ड मैं आपको करा चुकी हूँ निरस। वैपिड के मैंने बहुत सारे आपको कराए थे, बनाल होता है, जज्यून होता है, इनेन होता है। तो ये सारी चीज़ें जो वोकैब की आपकी क्लास हो चुकी है उसमें हम कर चुके हैं synonyms में। बेस्वाद भी होता है, ठीक है, वैपिड। इग्नोरेंट आपको पता है जो, अ, क्या होता है, अनजान होता है, अनजान बनता है, ठीक है ना, इग्नोर करता है। उसके बाद है फ्रिवोलस। फ्रिवोलस क्या होता है? तुच्छ जो होता है, ओछा होता है, जो तुच्छ बोल सकते हो आप, ओछा बोल सकते हो। तो अपोजिट आपको बताना है। देखो फर्स्ट अपोजिट में कैसे होगा, घोर अपराधी है, दुष्टतापूर्ण कोई चीज है, ठीक है, कोई नेगेटिव चीज है, उसका अपोजिट क्या होगा बताइए। जो ए ऑप्शन है हमारा इनोसेंट, उसका अपोजिट पॉजिटिव ही होगा, तो आंसर क्या होगा, ए। क्लियर, इनोसेंट, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू। कैपेशियस क्या होता है? कैपेशियस मीनिंग, कैपेशियस होता है विशाल, विस्तृत भी बोल सकते हो, विशाल भी बोल सकते हो, ठीक है, लंबा चौड़ा कुछ भी इस तरीके से आप कर सकते हो, एक्सपेंड करना वो भी आप, हम उसके लिए भी कैपेशियस यूज करते हैं। तो बताइए लिमिटेड होगा, केयरिंग, फुलिश, चेंजेबल, चारों वर्ड्स की मीनिंग आपको पता है। लिमिटेड जो चीज़ क्या, क्या होती है, सीमित होती है, लिमिट होती है जिसकी। केयरिंग आपको पता है क्या होता है, फुलिश पता है, मूर्ख, चेंजेबल जो चेंज हो सकती है, जिसमें बदलाव हो सकता है। तो कैपेशियस क्या है, विशाल, विस्तृत, जो एक्सपेंड होती है, ठीक है ना, ज़्यादा जिसका फैलाव होता है, तो उसका अपोजिट क्या होगा, लिमिटेड, जो सीमित होती है, ठीक है। तो आंसर क्या होगा, ए होगा। ये तो बिल्कुल इजी था, ठीक है। मेन वर्ड इसमें क्या है, कैपेशियस, इस पे आपको फोकस करना है। Clear. Next is third, flimsy. Flimsy बताइए क्या होता है, फ्रेल, फिल्दी, फर्म, फ्लिपेंट, क्या होगा इन चारों में से इसका अपोजिट। फ्लिम्जी क्या होता है, फ्लिम्जी हम जो तार होता है, टेलीग्राम वगैरह, उस सेंस में भी यूज कर सकते हैं, लेकिन हम इसको कमज़ोर की सेंस में भी यूज़ करते हैं, ठीक है। अब ये हमें किससे पता लगता है, जब मैंने आपको बहुत बार ये चीज़ बताई है कि एक जो मीनिंग, एक जो वर्ड होता है उसके दो तीन मीनिंग हो सकते हैं, तो कौन सा उस टाइम पे कौन सा उसका मीनिंग है वो आपको कैसे पता लगेगा, ऑप्शन से। ऑप्शन में आपको दोनों मीनिंग तो मिलेंगी नहीं क्योंकि आंसर एक ही होगा, तो ऑप्शन से आपको पता लग जाएगा कि इसका एग्जैक्ट मीनिंग यहाँ पे ये है, ठीक है। तो देखिए frail, filthy, firm, flippant. Firm तो आपको पता है क्या होता है, जिसके डिसीजन फर्म होते हैं, दृढ़ होता है जो, ठीक है ना, फर्म होता है। फ्रेल क्या होता है, अनैतिक होता है।
ठीक है, जो नैतिक नहीं होता, या फिर दुर्बल भी होता है, ठीक है, दुर्बल कमजोर भी होता है। तो ये तो आंसर होगा नहीं क्योंकि ये तो सिनोनियम हो गया, हमें एंटोनियम बताना है, ठीक है। फिल्दी क्या होता है? फिल्दी होता है गंदा, भ्रष्ट, अपवित्र, कुछ भी आप लिख सकते हो, ठीक है। फ्लिपेंट क्या होता है? फ्लिपेंट होता है शूद्र, ठीक है। और जो फ्लिपेंट होता है वो बहुत ज्यादा बतक्कड़ जो होता है ना, बात बहुत ज्यादा करता है, ठीक है, फालतू टाइम वेस्ट, वो भी होता है फ्लिप, फ्लिप, सॉरी फ्लिपेंट। तो बताइए फ्लिम्जी का क्या होगा? तार होता है, कमजोर होता है, तो चारों में से क्या होगा? फ्लिम्जी कमजोर है, ठीक है, तो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका अपोजिट, दृढ़, ठीक है, क्योंकि पॉजिटिव यही है, यहाँ पे एक वर्ड नेगेटिव है तो उसका पॉजिटिव क्या है? फर्म, ठीक है, सी ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। क्लियर। नेक्स्ट है fourth is equanimity. Equanimity means क्या होता है? इक्वानिमिटी मतलब क्या होता है? संतुलन से रिलेटेड है, या फिर हम जो गंभीरता है उसकी सेंस में भी इसको यूज करते हैं, ठीक है। तो बताइए क्या होगा? Resentment, dubiousness, duplicity, excitement. Excitement आपको पता है क्या होती है? उत्सुकता होती है जो, ठीक है। डबियसनेस डाउट से बना है ये वर्ड, ठीक है, ये क्या होता है? संदेह हो गया, ठीक है। डुप्लिसिटी, डुप्लीकेट किसी चीज का, जो कपट होता है, कपटी होता है, दिखावटी होता है, दोहरा जो करता है ना, दोहरा चाला बोल सकते हो, ठीक है, दो तरीके का बिहेवियर दिखाता है, ठीक है, तो वो क्या हो गया? डुप्लिसिटी हो गया। रिसेंटमेंट क्या होता है? रिसेंटमेंट होती है नाराजगी, ठीक है, नाराजगी या फिर अपमान, क्रोध, वो उस चीज के लिए भी हम यूज करते हैं। तो इक्वानिमिटी क्या होगा? संतुलन या फिर गंभीरता। अब बताइए इसमें से जो भी वर्ड सूट करता है कौन सा इसका एग्जैक्ट मीनिंग होगा? क्या अपोजिट, सॉरी इसका अपोजिट आपको बताना है। तो इक्वानिमिटी संतुल, संतुलन करना या फिर गंभीरता होता है, ठीक है, तो इसका अपोजिट क्या होगा? एक्साइटमेंट, ठीक है। एक चीज तो क्या चीज चल रही है कि बैलेंस्ड आप लेकर चल रहे हो, एक चीज है कि आप इतना ज्यादा उत्सुक हो उस चीज को लेकर तो उस चीज में वो चीज खराब हो जाती है, ठीक है। तो वो क्या इस, ये यहाँ पे इस सेंस में अपोजिट इसका वर्ड होगा, क्योंकि देखो बाकी है रिसेंटमेंट है, डुप्लिसिटी है, डबियसनेस है, तो ये किसी भी तरीके से उसका जो अपोजिट है किसी भी सेंस में मैच नहीं हो रहा है। तो एक्साइटमेंट ही है जो इसका थोड़ा सा हमें एग्जैक्ट जो इसका अपोजिट है वो दे रहा है, ठीक है। तो जो डी ऑप्शन है वो हमारा करेक्ट होगा, answer is D. Clear. Next है फिफ्थ इज, देखो कभी-कभी जो आपको ऑप्शन इसी तरीके से दिए जाते हैं कि एक्चुअल में ऐसा मन करता है कि चारों में से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है, लेकिन आपको जो बेस्ट उसको सूट करे, थोड़ा सा भी जो उससे आपको लगे कि हाँ ये हो सकता है, तो वो आप वहाँ पे करना है, ठीक है। ऐसा बहुत बार होता है, एक बार नहीं, मतलब काफ़ी बार ऐसे आपको ऑप्शंस दे दिए जाते हैं, और कभी-कभी ऐसे भी ऑप्शन होते हैं कि जिसमें बहुत थोड़ा-थोड़ा डिफरेंस होता है, तो वो भी बहुत ध्यान से करना पड़ता है। अब देखिए हैपलेस क्या होता है।
हैपलेस मतलब होता है अभागी, ठीक है। तो अब आपको इसका क्या बताना है, एंटोनियम, अपोजिट बताना है। तो अपोजिट तो इसका आपको पढ़ते ही पता चल गया होगा। फॉर्चुनेट क्या होता है, भाग्यशाली होता है, ठीक है। फॉर्चुनेट क्या होता है, भाग्यशाली होता है। तो आंसर तो सी ही हो गया, ठीक है। बाकियों की मीनिंग आपको पता होगा। शेपली जो प्रॉपर शेप में हो, सुगठित हो, अच्छी शक्ल का हो। कंसिस्टेंट क्या होता है, कंसिस्टेंट, जो कंसिस्टेंट आप पढ़ेगा उसी का सिलेक्शन होगा। तो क्या होता है, स्थिरता से जो पढ़ेगा, ठीक है, रूटीन में। चीयरफुल क्या होता है, हंसमुख जो होता है, ठीक है, हैप्पी होता है, चीयरफुल होता है, ठीक है। तो सी ऑप्शन यहाँ पे हमारा करेक्ट है। हैपलेस मीन्स अभागी, फॉर्चुनेट मीन्स भाग्यशाली। तो ये हो गए आपके एंटोनियम। तो हमारे एमसीक्यूज कंप्लीट होते हैं। अब हम चलते हैं हमारे टुडेज वोकैब वाले पार्ट में जो आपको लर्न करनी है। फर्स्ट वर्ड है आपका स्लोथफुल। स्लोथफुल क्या होता है? स्लोथफुल होता है लेजी, ठीक है ना, जो सुस्त होता है। इसके Synonyms क्या होंगे? इंडोलेंट, बोवाइन, ठीक है, इंडोलेंट, बोवाइन, चारों ही वर्ड्स आपके इंपॉर्टेंट हैं। स्लोथफुल भी, इंडोलेंट भी, बोवाइन भी और इंडस्ट्रियस। इंडस्ट्रियस क्या होता है? जो बहुत मेहनती होता है, ठीक है। फर्स्ट वर्ड हो गया स्लोथफुल। ये चारों वर्ड इंपॉर्टेंट है, काफी बार रिपीट होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट is cajole. Cajole क्या होता है? To persuade with deliberate flattery. एक तरीके से आप बोल सकते हो मस्का लगाना होता है ना जो, वो होता है कैजोल, ठीक है, फ्लैटरिंग जो होता है। To persuade with deliberate, deliberately क्या होता है? जानबूझकर, ठीक है। फ्लैटरी क्या होता है? मस्का लगाना। तो कैजोल क्या होता है? To persuade with deliberate flattery, किसी को मस्का लगाते हैं वही कैजोल होता है। तो इसकी Synonyms क्या होंगे? To coax, to wheedle, blandish, ठीक है, सारे इंपॉर्टेंट है। तो टू ब्रोबीट क्या होगा इसका अपोजिट, इसका एंटोनियम हो जाएगा, ठीक है। सारे बहुत इंपॉर्टेंट है, कोआक्स भी, विडल भी, ब्लैंडिश भी, कैजोल तो बहुत ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो यही है, ठीक है। मोस्टली यहीं से आ जाता है, इनकी ज़रूरत नहीं पड़ती, ये आपको जो ऑप्शंस है उसमें मिल जाते हैं, ठीक है ना। ये भी इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं है, लेकिन जो मोस्टली आपका वर्ड है वो ये बार बार रिपीट होता है एग्जाम्स में, ठीक है। तो इसका आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है मेलाइस। मेलाइस मीन्स क्या होता है? मेलाइस होता है डिजायर टू हार्म अदर्स, दूसरों को हानि पहुंचाना, ठीक है ना। फर्स्ट वर्ड है आपका सिनोनिम जो है इसका मेलिवोलेंस हो जाएगा, मेलाइंटी होगा, स्पाइट या फिर स्प्लीन, ठीक है। मेलाइस समझ आ गया क्या होता है? Desire to harm others, malevolence, malignity, spite या फिर स्प्लीन, चारों ही इसके सिनोनिम है। अपोजिट क्या होगा? कंसर्न, उस चीज को लेकर क्या है? कंसर्न है हम, ठीक है। नेक्स्ट इज एंटिक्वेटेड। एंटिक्वेटेड क्या होता है? Out of fashion. Out of fashion के लिए हमने एक आई थिंक टेस्ट में किया था या फिर वो कैब में ही एमसीक्यूज में किया था। आउट ऑफ फैशन के लिए वर्ड था ऑब्सोलीट, ठीक है। हाँ, एमसीक्यूज में किया था। ऑब्सोलीट क्या होता है? आउट ऑफ फैशन, ठीक है, जिसका जमाना जा चुका, पुराना हो चुका, नो लॉन्गर यूजेबल, अब उसको यूज नहीं करते। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में किया था। हाँ, जो संडे को आपकी क्लास हुई थी सुबह वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन की, उसमें हमने ये वर्ड किया था कि आपको दिया गया था नो लॉन्गर इन यूज, जो अब यूज में नहीं है तो उसको क्या बोलते हैं, ऑब्सोलीट, ठीक है। तो इस तरीके से भी जो आपकी वोकैब है, ज़रूरी नहीं है कि एक जगह जो वन वर्ड लिखी है बस वही लर्न करनी है। जितनी ज़्यादा वोकैब जो आपके वन वर्ड क्या है वो भी वोकैब ही है, सिर्फ उसको उसका मीनिंग है आपको थोड़ा सा ब्रीफली एक्सप्लेन कर देते हैं तो उसका एग्जैक्ट आपको आंसर छाटना होता है, ठीक है। तो एंटिक्वेटेड होता है आउट ऑफ फैशन या फिर नो लॉन्गर यूज, जो अब यूज में नहीं है, आउट ऑफ फैशन हो चुका। Synonyms क्या होंगे, एंटीक, आर्चिक, ऑब्सोलीट या फिर वनरेबल, ठीक है। सारे इंपॉर्टेंट है ये भी। इसका अपोजिट क्या होगा, मॉडर्न। एक चीज़ पुरानी है, आउट ऑफ फैशन हो चुकी है, और एक चीज़ क्या है, नई है जो चल रही है, मॉडर्न है, ठीक है। नेक्स्ट है जो लास्ट वर्ड है आज आपका, वो है कंसिलिएट। कंसिलिएट क्या होता है, to reconcile, to pacify, to renew a friendship, ठीक है। किसी चीज, किसी को क्या करना है, उस सांत्वना देना भी बोल सकते हो, किसी को शांत करना भी बोल सकते हो, कि नई शुरुआत आपकी फ्रेंडशिप की उसके लिए भी यूज कर सकते हो, ठीक है। तो सिनोनिम क्या होंगे, अपीज, मॉलिफाई, प्लेसेट या फिर प्रोपिटिएट, ठीक है ना। किसी को, अ, सांत्वना देना भी या किसी को शांत करना, कूल डाउन करना भी, वो क्या होता है, कंसिलिएट, ठीक है, किसी को समझाना। इसका अपोजिट क्या होगा, टू एस्ट्रेंज, क्लियर। तो ये वर्ड भी इंपॉर्टेंट है, ये वर्ड यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, जैसे ये हो गया, प्लेसेट हो गया, ये सारे आपके इंपॉर्टेंट, ठीक है। रिकनसाइल आपको मोस्टली जो ऑप्शन है वहाँ पे आ जाता है। तो ये आज का आपका जो वोकैब सेशन है यहाँ पे कंप्लीट होता है। आई होप आपको सारे वर्ड्स अच्छे से समझ में आ गए हैं। कोई भी डाउट है किसी भी क्वेश्चन में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। लेक्चर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं शाम की जो आपकी वीडियो है उसके अंदर हम कंप्लीट करेंगे, या जितने भी आपके होमिसाइड, जीनोसाइड जितने भी साइड्स होते हैं वो सारे कवर करेंगे, ठीक है। आज के लिए इतना ही, thank you and take care.